Peers as preventive tools. आमतौर पर यह देखा गया है कि बुलिंग जो है it is a group phenomenon, ये एक ग्रुप की शक्ल में होती है। इसमें जो है वो बाईस्टैंडर्स भी होते हैं, विटनेसेस भी होते हैं, इसमें जो है वो बुली के हामी भी होते हैं। It is a group phenomenon. इसलिए कहा यह जाता है कि बुलिंग को जब कंट्रोल करना है तो जो साथी हैं उनकी मदद लेना जो है वो ज़रूरी है, because it is a it is a group strategy. It happens mostly it happens in the form of a group. तो जो ग्रुप है वही बुलिंग को कंट्रोल भी कर सकता है। चूंकि हम इसको ग्रुप फिनोमिनन कंसिडर कर रहे हैं, इसलिए हम ये भी देख सकते हैं कि इसी ग्रुप को की मदद हासिल करते हुए हम बुलीज के साथ काम कर सकें और उनको ये बता सकें कि bullying is a negative behaviour. इसमें हम आमतौर पर जो एंटी बुलिंग एटीट्यूड्स हैं इनके बारे में प्रॉपर तरीके के साथ आगाही दे सकते हैं। इसमें ये बताना बहुत ज़रूरी है कि बुलिंग जो है इसमें अवेयरनेस रेजिंग जो है वो बहुत ज़रूरी है। जब हम एंटी बुलिंग की बात करते हैं, एंटी बुलिंग स्ट्रेटजीज की बात करते हैं, तो उसमें अवेयरनेस देना बहुत ज़रूरी है, ये समझाना बहुत ज़रूरी है कि बुलिंग क्या है, वो कैसे होती है, कौन करता है, किस पर होती है। So this awareness giving sessions are very important. और ये जो है वो साथी जो हैं वो एक दूसरे को, दोस्त एक दूसरे को बेहतर तरीके के साथ दे सकते हैं। इसके अलावा जो है अपॉर्चुनिटीज फॉर सेल्फ रिफ्लेक्शन ज़रूर देनी चाहिए। पीयर्स जो हैं वो एक दूसरे के साथ बैठकर बात करें और इसके साथ साथ सेल्फ रिफ्लेक्ट करें कि बुलिंग जो है वो नहीं होनी चाहिए और अगर हुई है तो क्यों हुई है और इसका असर क्या है और किस पर असरअंदाज हुई है। Self reflection is very important. इसके साथ साथ जब हम एंटी बुलिंग एटीट्यूड्स की बात करते हैं तो उसमें जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, फीलिंग ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसको देना बहुत ज़रूरी है। पीयर्स जो हैं वो अपने साथियों को ये बताएं कि जो ये this is an irresponsible behaviour, rather this is an extremely irresponsible behaviour and can land somebody into trouble. आप किसी को जब फिजिकली अब्यूज करते हैं या वर्बली अब्यूज करते हैं तो दूसरा जो शख्स है जो विक्टिमाइज हो रहा है वो बहुत ज़्यादा जहनी दबाव का शिकार हो सकता है। तो इस किस्म की जो अवेयरनेस है ये देना ज़रूरी है जिसके ज़रिए कोई जिम्मेदाराना रवैया जो है वो सामने आ सके। इसके साथ साथ जो है हम रोल प्ले के ज़रिए, हम ड्रामाई शक्ल में भी जो बुलिंग इंसिडेंट्स हैं इनको उजागर कर सकते हैं, इनके बारे में बता सकते हैं ताकि स्टूडेंट्स जो हैं वो बेहतर सेल्फ रिफ्लेक्शन कर सकें और ये देख सकें कि किसी को बुली कर कर क्या नतीजा निकलता है। और ये सब चीज़ें, ये तमाम इंफॉर्मेशन जो है वो साथी तलबा एक दूसरे को बेहतर तरीके के साथ दे सकते हैं।
जब हम प्रिवेंटिव टूल्स की बात करते हैं तो इसमें ये बताना बहुत ज़रूरी है कि वायलेंस और नॉन वायलेंस क्या होता है। तो नॉन वायलेंस के ऊपर बात करनी बहुत ज़रूरी है। पीयर्स जो हैं वो एक दूसरे को ये बता सकते हैं कि वायलेंट स्ट्रेटजीज क्या होती हैं या वायलेंट बिहेवियर्स क्या होते हैं और नॉन वायलेंट बिहेवियर्स जो हैं वो क्या होते हैं, और ये जितनी जल्दी स्टार्ट हो सकें उतना बेहतर है। Rather they should start from the elementary school, ताकि जो तालिब इल्म है वो जल्द से जल्द और छोटी उम्र में ही ये समझ जाएं कि नेगेटिव बिहेवियर्स क्या होते हैं, ख़ास तौर पर बुलिंग। इसके साथ साथ जो नॉन वायलेंस की जो ट्रेनिंग है ये जो है बेहतर तौर पर जो ज़रा बड़ी उम्र के तालिब इल्म हैं वो छोटी उम्र के तालिब इल्मों को दे सकते हैं। और देखा भी ये गया है कि ख़ास तौर पर प्ले ग्राउंड्स में जो छोटी उम्र के तालिब इल्म हैं वो बुली हो रहे होते हैं बड़ी उम्र के तालिब इल्मों से। लेकिन अगर हम बड़ी उम्र के तालिब इल्मों को ये बता दें कि उनको छोटे अपने जो तालिब इल्म हैं, जो साथी हैं, उनको जो है बताना है कि बुलिंग इज़ बैड, तो we basically make them take up these responsible behaviours and teach non violence to the younger students. तो जो स्टूडेंट्स हैं उनको हम इस्तेमाल कर सकते हैं, उनकी मदद ले सकते हैं नॉन वायलेंस सिखाने में, उनकी मदद ले सकते हैं बुलिंग इंसिडेंट्स को कंट्रोल करने में, और ऐसा ज़रूर करना चाहिए क्योंकि बहरहाल जैसे हमने बात की इट्स अ सोशल फिनोमिनन और सोशल स्ट्रक्चर्स जो हैं उन्हीं में से बुलीज़म निकलता है। तो बेहतर यही है कि वो जो सोशल स्ट्रक्चर्स हैं उन्हीं की मदद हासिल कर कर हम इन रवैयों में तब्दीली ला सकें, इनको कंट्रोल कर सकें, ख़त्म कर सकें और जो बेहतर रवैये हैं उनको सामने लेकर आ सकें।